कि बिस्मिल्लारमानी रहीम असलामलेकूम नाजरीन धनक चैनल की तरफ से खुश्यामदीद नाजरीन जैसे के आपको बता है कि सरदी का मौसम है और सरदी का मौसम में दिल जाता है कि कोई मजदार सी और करारी सी और फ्राई कीवी चीज खाएं तो मैंने सचा कि आज हम कीमे आपको मेरी की रैस्पी प्षंद आएगी और आप इसको ट्राइब करेंगे तो रैस्पी स्टार्ट करने से पहले कहूंगी के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट करें लाइक करें और बेल आइकान का बटन जरूर दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का बनाने के लिए सबसे पहले हम समोस की डो बनाएंगे इसके लिए मैंने ये दो कप मैदा लिया है और इसमें ये मैंने हाफ टी स्पून नमक और ये हाफ टी स्पून जीरा पाउडर आप चाहें तो जीरा साबत भी डाल सकते हैं लेकिन पाउडर जादा मसे का लगता है ये इसमें शामिल कर दिया और इसके साथ अब हम इसमें करीबन एक चमच घी डालेंगे ऑईल नहीं डालना हमने घी डालना है और इसको इस तरह से अच्छे त्रीके से इसमें मिक्स कर लेना सारे में जी ज्यादा में अद्धा हो तो आप इसको इस त्रीके से भी मशल सकते हैं लेकि ये थोड़ा से इसलिए मैंने इसको एक हाच से मिक्स कर लिए अब ये सारा जो घी है इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है अब इसको हम ये नीम गरम पानी लिया है मैंने इसके साथ गूंद लेते पानी इसमें हमने एकी दफा में नहीं डालना थोड़ा थोड़ा शामिल करना है ताकि ये पतला ना हो जाए ये देखें ये मैद्दा अच्छे से गुंद गया है अब इसको हम दो घंटे के लिए ठाब के रख देतें ताकि ये सॉफ्ट हो जाए और सुमोशसे बनाना के लिए जो हमने बेलना है को वो अच्छे से बेल हो जी नाश्रीन फिलिग के लिए हमने ये लिया है 20.04 क्राम कीमा है आप बीव का लेले मतन का लेले चिकन का लेले जो तो आपको प्संध वो और मैंने मेर्च काट लिये सुर्भ मिर्च तीस्पून फूसी मभी और रहाव टीस्पून गरव मसाला तौन क्राणा नमक हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर है और इसके इलावा हम यह डालेंगे लेसन अद्रक का पेस्ट है हाफ टेबल स्पून और थ्री टेबल स्पून हम कुकिंग ऑईल भी डालेंगे इसमें हमने थ्री टेबल स्पून कुकिंग ऑईल डाल दिया इसमें ज्यादा ऑईल की ज़रूरत इसलिए नहीं है कि इसको हमने समॉसों के अंदर फिलिंग करनी है इसलिए हलका ऑईल ही रखा इसमें अर अबिसमें हमने ये लेसन और अब्रेका पेस्ट है वोड़ा अल्गे अब इसको बड़ए रिखें ये लाइट ब्राउन होगे लाइट ब्राउन कहलें गॉलन ब्राउन कहलें अब इसके साथ ही हमने अभी शमेलें कर दिए इसको हम दो मिनट तक भूनेंगे इसमें, यह देखें, दो मिनट हो गए, इसको भूनते गए, तो अब इसमें हम यह देखें, भून गया, अभी पानी नहीं ट्राई हुआ, लेकिन हम इसमें बाकी यह चीजें भी डाल देते हैं, यह प्याज, टमाटर, आये, नमाक, मिर्च और हल्दी पाउडर, और जीरा पाउडर, जी, सब इसमें शामिल कर दिया हमने, और अब इसको हम, बिल्कुल लो फ्लेम पे, दस मिनट के लिए डाप देते हैं, ताकर यह जो कीमा है, वो अच्छा से गलज है, और दस मिनट के बाद इसको हम भूल लेंगे, जी, नाजरीन दस मिनट हो गए, यह देखे, अब इसको हम, मेडियम फ्लेम करके भूल लेते, इसको हम ने इतना भूलना है, कि बस इसकी जो, इसकी जोड़ना नी, क्योंकि हमने बहुत कम डाला था, इसको भूंते टाइम सलसल चलाते रहना है, इसकी अच्छी सीच भूआने शुरू हो गई है, अब इसमें हमने, आफ टी स्पॉन, गरा मसाला शामिल कर दिया, इसकी अच्छी आती है, यह अच्छी आती है, आप डालना चाहें तो डालें, अगर आपको नहीं स्थन्द हो तो आप बेशक नहीं डालें, सबस दनिया थोड़ा से शामिल कर देते हैं, सबस दनिया तो अगर हो घर में तो ठीक है, ना हो तो कोई मिजबूरी नहीं होती, दनिया के बगार भी सईव अंदर पसारा कुछ, यह हो गया, अब हम फिला बन कर दिया हमने, और इसको हम नाप देते, और अब हम इसके लिए जो मैदा हमने रखा था को उनके इसको बेलते, अब इसको हम पेड़े बना लेते, जी, यह देखें, इसके इस तरीके से हमने छोटे-छोटे से पेड़े बना लिए, क्योंकि यह जो कीमे वाले समोसे होते हैं, इनका साइज छोटा सा ही होते है, और छोटे ही ज्यादा मज़े के लगते हैं, यह देखें, सारे पेड़े बन गए, अब इसको बेलते हैं, यह देखें, इसको हमने थोड़ा से इस तरह कर लिया, जब इसको बेलते हैं, इसको मेदा लगा लिया, ची तरह से ठाके यह जिब के नहीं, जितना ज्यादा इस पे मेदा लगा होगा, अतना ही यह ज्यादा चित्रिके से बेल होगी, यह देखें, जिस तरह से हमने इस पे मेदा लगा लिया, उसी तरह से यह खुलती जा रही है, यह देखें यह बेल लिया हमने इसको चित्रा से और यह बहुत बारीक बनाया है जो हमने समोसे बनाना आते हैं उनकी जो बेलते हैं उसके लिए इसको थोड़ा साम इससे मोटहा रखते है लिकीन यह उससे ज्यादा बारीक ही है और जो समुसे के लिए पटी हम बनाते हैं उसको हम इस तरह से सेंटर में से काटते हैं और इसके एक रोटी बना के इसके हम दो पीस करते हैं लेकिन इसकी हम इस तरह से नहीं करेंगे इसके हम तीन पीस करेंगे ये देखें ये तीन पीस हो गए इसके और इसके साथ ही मैंने ये थोड़ा सा मैदा लेके इसको पानी डालके तो इस तरह से बना लिए इसको जोडने के लिए तो अब इसके उपर हम इस तरह से एक साइड पर ये कीमा ढालिया हमने कियोंकि ये चोटे-चोटे से हमने समोसियां बनानी है चोटी-चोटी सी तो इन पर ज्यादा कि में उनकी मल गाने की जरूरत नहीं है अब इसको मेशेक आप इस तरह उंगली की मदद से आसे कर लें इस तरह से इस किमने को नमोर्द ये इसको को झाले गौ ने इसके नहरे प्यासिल गाले ने आर विसको इस्टरा से फोल कर दिया केद़के के तो यह से लंगा के अने यह की इसको और से लगाके आने इसके की बच्छिए इसको इस्टराको ने इसे टरवने को ऐसे फोल्ट कर दिया है यह देखिए इसी तरीके से अब हम यह सारी स्मोसे बन गए अब इनको हम फ्राइब करते हैं जी यह देखिए यह बैन में हमने डाल लिए और आयल गरम हो गया ही देखिए इच्छे सिर्ट आजए असानी से पैम में इतने डाल के गोर्डन प्राउं करें जी यह देखिए एक साइड इसकी पगड़ी है अब इनको पलट लेते हैं जी यह देखिए यह दूसरी साइड बी अच्छे से पर गए हैं और मज़दार से क्रंशी क्रंशी से और स्पाइसी से हमारे कीमेवाले स्मोसे त्यार हो गए अब इनको डिशाओ करें जी तो नाजरें यह देखें यह हमारे मज़दार से और हस्ता से स्मोसे त्यार हो गए तो इनको अब हम तो चाहे के साथ खाएंगे और इनका मज़ा लेंगे तो आप भी जरूर ट्राइ कीजेगा और आप इनको बना के फ्रीज भी कर सकते तो उमीद है कि ये रेस्पी आपको उपसंद आई होगी इसके साथ ही अब मुझे इजाज़ा देजिए अपनी दौाओं में याद रखिएगा अगली वीडियो तक के लिए अलाफिज